आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं मक्खन यह मैंने पांचे दिन की मलाई उतार रखी है थोड़ा सा दूद भी है इसमें इसको हम मैस कर लेंगे हम इसका आमूल का मक्खन बनाएंगे इसके लिए मैं इसमें थोड़ी सी हल्दी डालूंगी अगर आप इसका वाइट मक्खन चाते है तो वाइट भी निकल चकता है आप इसमें हल्दी ना डालेंगे तो इसमें यह वाइट बन जाएगा हम इसमें हल्दी डाल लेते हैं और तोड़ा सा नमक और इसको थोड़ी सी देर ऐसे मिक्स करेंगे इसको रूम टेम्ट्रेचर पे लाके यह देखिए गायच हमारा मक्षन बन चुका है इसको हम ठंडे पानी में डालेगे यह मैंने ठंडा पानी लिया है रिज का इसको हम धो लेंगे दो बार धो लेंगे हम इसको ठंडे पानी में कि यह देखें गाइस हमने इसको अच्छे से दो लिया है पर यह हमारा मक्षन बन की प्यार हो लिया है यह हमारा मक्षन मन के त्यार हो चुका है यह देखिए बड़ी आसा मक्षन घर में ही निकाली है मैंने यह तीन-चार दिन की मलाई लिए मलाई से मैंने यह निकाल लिया है यह खाने में भी बहुत अच्छा लगता है इसका टेस्ट बिल्कुल अमुल के मक्षन जैसा है अगर आपको इसको वाइट मक्षन रखना तो इसमें हल्दी ना मिलाना तो आपको यह वाइट मक्षन निकलाएगा आपका थैंक्यू फोर वाचिंग प्लीज शेयर एंड सस्क्राइब बाए ट्राइट घर का मक्षन हल्दी होता है इसलिए आप इसको जरूर ट्राइ कीजिएगा